हेलो हाई सस्त्रिया काल स्वागत है आप सबका आपकी अपने यूट्यूब चैनल पॉलिवड बॉक्स ओफिस टॉट कॉम मुवीज म्यूजिक एंड मोग मैं आर्थी आपकी होस कम दोस्त जादा तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चानी मानी टीवी और पंजाबी अक्ट्रिस सर्गुन महता की जो अपने शांदार गानों और बहतरिल एक्टिंग के लिए जानी जाती है अब वो बॉलिवड में अपना डेब्यू करने जा रही है पहले ही फिल्म में अक्ट्रिस सर्गुन महता बॉलिवड की सूपस्तार अक्षे कुमार के सैंग स्क्रीन पर नजर आएंगी चानकारी की अनुसार वो फिल्म मिशन सेंड्रेला से बॉलिवड की दुनिया में कदम रखने जा रही है एक्ट्रिस ने अपने बॉलिवड डेब्यू और अपकमिंग प्रोजेक्ट को लेकर कहा है कि सही भूमिकार के लिए इंतिजार करना बहुत जरूरी है चाहे आप कहीं भी कदम रख रहे हो खासकर जब आप एक नए माध्यम में कदम रख रहे हो क्योंकि कुल मिलाकर वहाँ एक नए दर्शिक वर्ग है उनके इस बात से साफ है कि मैं बॉलिवड में एंट्री के लिए एक सही और एक दमदार रोल का नजज़ार कर रही थी बॉलिवड इंडस्री में डेब्यू को लेकर सरगुन महता ने I.A.N.S. से कहा मैं पहले बहुत डरी हुई थी लेकिन दूसरी तरफ बहुत खुश भी थी यूकि ये मेरा बॉलिवड में डेब्यू है फिर आपको पता भी नहीं सकते कि मैंने पहला शॉट कैसे दिया लेकिन सब सही हो गया आदें कि 33 साल की सरगुन महता करोल बाग की अलावा कलस टीवी के शोग फुलवा में भी नजर आ चुकी है उन्होंने पंजाबी फिल्म अंग्रेज से फिल्मी करियर शुरू किया था तो ये थी हमारी आज की वीडियो पंजाबी एक्ट्रिस सरगुन महता की पॉलिवुड एंट्री के बारे में आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी और भी टीवी चगत से जुड़ी खबरों की दिल्चस्प जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बैल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको हमारे सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें